अपको फिर से आपके सामने लोगसबाद चुनाओं के रिजल्ट चार जून को आने हैं आज तीन जून है लेकिन खुशकबरी आज की पहले सुनिए चार जून की खुशकबरी आपकी किस पार्टी को आप चाहते हैं उसके एसाब से डिसाइड होगा आपने किसको वोट किया वो बात की बात है इंडिया जीडीपी ग्रोथ जूंक्स टू एट पॉइंट टू परसेंट इंफ फाइफ फानाइशल यह दोजार चौबिस ध्यान से समझेंगे सरल सब्दों में मैं आपको समझाओंगा कि ओवराल इसका क्या फायदा है क्या ग्रोथ हुई है क्या नहीं ठीक है तो यह कह रहा है कि इंडिया की ग्रोथ दो हजार चौविस के फानाइशल में एट पॉइंट परसेंट ग्रोथ होता ग्रॉस्टिक प्रोडट्ट इस्टिक को मतलब होता है कि इंडिया में एक अप्रिल 2023 से लेकर एक मार्च 31 मार्च दो हजार चौविस तक जितने जितने भी कॉपी और पैन चाहिए वो इंडियन कंपनी हो या फॉरेंड कंपनी हो जितने रुपए की कीमत की चीज़े प्रोड्यूस की होंगी बनी होंगी जितने भी कीमत की चीज़े क्या होंगी बनी होंगी प्रोड्यूस होंगी उन सभी की कीमत को जोड कि हम क्या बना आते हैं इसमें बाहरी कंपनी हो या इंडियन कंपनी हो जितना माल बनाया है उन सब की कीमतों को जोड़ा जाता है उसे कहते हैं प्रोड़क्शन बढ़ रहा है एक नॉम ही बढ़ रही है ठीक है तो वह आठ दसमलों दो परसेंट पर जाके रुखी है तो जीडिपी का मोटी से मोटा यह हिसाब होता है बाकी डिटेलिंग में आपको कभी और समझाएंगे जब कॉमर्स पढ़ाएंगे इंडिया कॉटर फॉर जीडिपी लाइव अपडेट उसको हम नेक्स स्लाइड में पढ़ेंगी क्वाटर फॉर क्या होता है बारह महीने होते हैं थी महीने थ्री और रियल जीडीपी एस्टिमेटेट टू ग्रोव बाइट पॉइंट परसेंट इन एफवाई 24 अगेंस दसेवन परसेंट तो लास्ट ताइम दो हजार तेश में 222 जो हमारी जीडीपी ग्रोथ थी वह कितने दिस सेवन परसेंट थी और वहीं तेश ओब इसकी कितनी है कि 8.2 परसेंट है यहां एक वर्ड मेंशन किया कि है रियल जीडीपी मैं आपको बता दो जीडीपी के भी कई टाइप होते हैं अलग-अलग आख़ने सरकार निकलती यह कौन देता है एनस सो नेशनल सर्वेशन जो सरकार का डिपार्टमेंट है वह यह डेटा प्रवाइड करती है एनस सो नेशनल सर्वेशन ऑफ इंडिया ठीक जो भी है वहां थोरह सा गलत होगा तो देख लिए अब का मत्तब देखो यार कि आप कैसे कंपैरेजन करोगे कि आप बढ़े हो घटे उसके लिए कोई बेस यह तो चाहिए किसी तो कॉंस्टेंट प्राइस हमारे हां अगरा देखा जाए तो कॉंस्टेंट प्राइस जो लास्ट सर्वेश हुआ था वो 2011 12 में हुआ तो 2011 12 के बेस प्राइस से इसको कंपैर किया जाता है क्योंकि अगर मुझे अपने आपको कंपैर करना है तो मैं किसी परसंट को स्टैंडर मानूंगा कि मुझे इससे आगे ज जब भी रिए जीडीपी बोला जातों 11 12 में जो प्राइक्स थे वापकेंग सब्सक्राइब तो जी हां हमें साथ जीडीपी उसी से मिजर की जाएगी अब जब तो अगला बैंचमार्क ना से नया बेस यह लिया जाएगा फिर उससे कंपैर्जिन किया जाएगा फिलाल गै इन्बी सी टीवी एटीन पोल्स के कॉर्डिंग इन्होंने अजुम किया था कि सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट की ग्रोथ कॉटर फोर में देखने को मिल सकती है उस इसाब से गर आप देखें तो पूरे वन पॉइंट वन परसेंट उनके अजम्शन से ज्यादा ग्रोथ ह बनिया था उसमें इंडिया वे एट पॉइंट सिक्स परसेंट की जीएपी ग्रोथ देखाए थी वहीं 2023 का कॉटर ऐसे डाउन जाता है थोड़ा सा तो कॉटर फोर की बात करें तो दोजार तेइस में जो कॉटर फॉर था उसमें हमने किया शिक्स पॉइंट तूपरसेंट की ग्रोथ देखे देख और अभी सेवन पॉइंट एट परसेंट है तो फॉजार चोबिस तेश्ट अगर आप देख आते हुए हमारी मार्केट में इंडियन एकनोमी ने भूम किया है क्लियर है यहां तो कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें अब इसको और डिटेल में जानते हैं जब हम पूरे सब्सक्राइब होता है डबल डिजिट ग्रोथ सब्सक्राइब होता है अब डबल डिजिट की ग्रोथ जी डीपी टास्क चाइना से लेकिए सबी लोग वह अच्छा ट्राइब कर रहे हैं कि हम डबल डिजिट में मलब 10 परसेंट 11 परसेंट पे क्लोस करें तो पिछले लास साल हमने कितनी पर क्लोस कि थी तो उसके एक वाटिंट का हमें फायदा हुआ है अब हम थोड़ा सा पूरा डेटा देखते हैं कि अभी तक पिछले कई सालों के रिकॉर्ड से करते हैं कि कि किस गौवर्मेंट में कैसे कैसे किसके साल जीडीपी की ग्रोथ रही है आईए अन्वल जीडीपी एस्टिमेट इन आर्यस लैक करोंड एन ग्रोथ रेट इन परसेंटेज एस कॉंस्टेंट प्राइस का मतलग यहां हम बात कर रहे हैं रियल जीडीपी की और कॉंस्टेंट प्राइस क्या लेंगे बेस ये क्या लेंगे हम बेस येर लेंगे दोहजार ग्यारा बार याद रखेगा जब भी आपसे कॉंस्टेंट प्राइस बोलाते हैं दोहजार बार तेरह जीडीपी ग्रोथ फाइब पॉइंट फाइफ तेरह चौदर सिक्स पॉइंट फॉर चौदर पंद्रह सेवन पॉइंट फॉर दैन हम पंदर सोलो में आठ ग पॉरा कोईट का डूरेशन है तो थ्री पॉइंट नाइन पे धराम से आए और उसके बाद हम माइनस में चले गए हम कहां चले दोजार बीस इकिस में माइनस पे चले गए लेकिन फिर कोविड जैसे पैंडमिक से हम बाहर आए अपने आपको लेके और फिर हमने दोजार ब सब्सक्राइब आए दोजार बाइस ते इसमें हम साथ परसेंट पे आए मार्किट के फ्लक्टुएशन और इस बार हमने किस पर क्लोज किया है एट पॉइंट पॉइंट तो इस तरह से हमने अपना यह पूरा का पूरा जीडीपी ग्रोथ और जीडीपी लेवल को दिखात है और ब्राउं कलर जीडीपी के ग्रोथ को दिखाता है तो अप और डाउन के साथ हम यह कह सकते हैं कि हमारा अच्छी पॉजिटिव पॉइंट के साथ क्लोज हुआ है कोशिश करेंगे 2024 पचीस डबल डिजिट का सपना लेके आए जो भी सरकार आए उसकी पॉलसी अच्छ किसका क्या कंट्रिब्यूशन है जैसे यह देखे प्रोविजन एस्टिमेट ऑफ एन्वल जीडीपी दोज़र तेश्योबिस एक्सपेंडीचर कंपोनेंट बेस प्राइस दोज़र गहरा बाराइस दोज़र प्रिविएस यह से आप इसमें कर सकते हैं बीसिक किसका भी डे इंडिया में हो या विदेश में हो उन सभी को एड करते हैं और बाहरी कंपनियों के प्रोड़क्ट को माइनस करते हैं तो एंडीपी निकलता है जीडीपी में बाहरी हो या अंदरी हो दोनों को इंक्लूड किया जाता है बस इतना सा फर्क जानी है ठीक है एक्सपोर्ट इंपोर्ट में भी आप देखे उतार चड़ाओ आपको देखने को साफ साफ देख जाएंगे जीडीपी का टूटल देता फिर वही है तो इन सारी चीजों को एड किया तब मैं यह सारी टर्म आप करते हैं तो देखें पॉब्लीक एडमिस्रेशन ओर डिफेंस में पंद्रों पर्सेंट की ग्रोथ 15 परसेंट का ग्रोथ नहीं है कंट्रिबूशन तो यह कंट्रिबूशन की कितने कितने का कंट्रिबूशन कौन-कौन सा सेक्टर करता है अग्रिकल्चर हो लाइफ स्टॉक प्राइमरी सेक्टर कह सकते हैं इसका 18 परसेंट का कंट्रीशन है तो दो परसेंट उसमें जो लिजे तो थोड़ा कम हो जाता है मैनुफेक्ट्रिंग अकेले फोर्टीन परसेंट लेके आती है मैनुफेक्ट्रिंग का वहीं इलेक्ट्रिक गैस वाटर सप्लाई अधर यूटिलिटी सर्विसेज हैं यह दो परसेंट का है कंस्ट्रक्शन अकेले 9 परसेंट में आता है हाला कि हम इसको मैनुफेक्ट्रिंग में जोड सकते हैं और यह जब भी आप बात करेंगे तो यह सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट होता है क्लास एट में पढ़ाया जाता है कि सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है ठीक है वहीं सेकेंडरी और ट्रेटरी सर्विसेस में मिला के देखें तो हमेंसा सर्विस सेक्टर भारी रहा है हमारे जीटीपी में तो आप देख सकते हैं कि प्राइमरी बीस परसेंट पर सिमिट गई है और यहां पे चौदर परसेंट आप इसको भी जोड़ दीजे आए तो चौदर से रियल स्टेट को भी हम जोड़ेंगे तो कुल मिला जुला कि आप देखेंगे कि वह तीस चब्विस 27 परसेंट का कंट्रिबूशन रखेगी तो आधा में रभी आधा में सब्वेजी से कहते हैं तो 53 से 54 परसेंट सर्विस सेक्टर का कंट्रिबूशन है वाई की प्राइ सेक्टर का जोर ज्यादा है वही को बूम कर रहा है तो यह भी आपको समझ में आ गया सेक्टर वाइस भी कोई दिक्कत नहीं है अच्छा कि बात करें तो क्वाटर फोर में देखिए अग्रिकल्चर में क्वाटर फोर में 0.6 परसेंट का कंट्रिबूशन है ठीक है क्वाट बिल सकते है खेती में गिरावट आपको देखने को मिल सकती है माइनिंग की बात करें तो कौटर फोर में 4.3 है वहीं कौटर फ्री में 7.5 था यहां भी आपको थोड़े गिरावट देखने को मिलेगी और एलेक्टर चुक्छी ओवरॉल कौटर थी से कौटर फोर डाउन है यहां रखेगा ओवरॉल कौटर फोर डाउन है और यह 2023 है जुससे आप कंपेर भी कर सकते हैं तो उसमें 2023 में माइनिंग में बढ़ात्री है लिए अधियर मैं बहुत तीजी से बढ़ात्री और ऑग्री कंपेरजन में में लादा चौबिस में बढ़ी है ठीक है चौबिस में बढ़ात्री है और इलेक्रिक सिटी में बढ़ात्री है वहीं दोजार चौबिस के थर्ड वार्टर के इसाब से देखें तो यहां यहां पर देख लिया कि पूरे कई सारे यहां पर डेटा भी देख लिया जिससे और एक चार्ट लिस्ट भी जिसको अच्छी नौलेज होगी तो वह समझ भी जाएगा कि यह क्या कह रहे हैं और पूरा देख लिया कि पिछले आने वाले कई सालों में कैसे उतार चड़ाव रहा है कैसे परफॉर्म किया है तो बस एक स्टेबल गवर्मेंट आए चाहे एंडिया या इंडिया एलाइंस है चीजे बैटर ह हो और देश मजबूत होना चाहिए यह मैटर करता है यह ग्रोथ नहीं रुकनी चाहिए फिर सरकारें जो भी आएंस क्योंकि सरकारें आती जाती रहेंगी देश यही रहेगा दंता यही रहेगी तो इसी सोच के साथ आज के लिए इतना है जैहिं टीप आने करने को सब्सक् झाल